नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने आदिवासियों व मजदूरों का किया अपमान, सीएम चंपई। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने बिष्टुपुर गोपाल मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने भाजपा और पीएम नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने झारखंड के विकास के लिए कोई काम नहीं किया है। पीएम नरेंद्र मोदी ने झारखंड के आदिवासियों और मजदूरों का अपमान किया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी संविधान बदलना चाहती है। वे मंगलवार को इंडी गठबंधन के झामुमो प्रत्याशी समीर मोहंती के पक्ष में चुनावी सभा कर रहे थे। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने कहा है कि पीएम नरेंद्र मोदी ने जो भी वादे किए थे सब जुमला निकले हैं। हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद भाजपा निजीकरण, ठेकेदारी प्रथा और आउटसोर्सिंग को बढ़ावा दे रही है। यदि भाजपा की जीत हुई तो किसी को अस्थायी नौकरी नहीं मिलेगी। वहीं मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने चुनावी सभा में कहा है कि भाजपा संविधान को बदलना चाहती है, लोकतंत्र खत्म कर पूरे देश में तानाशाही राज चलाना चाहती है। लोकतंत्र को बचाने के लिए पूर्वजों ने लड़ाई लड़ी है। केजरीवाल जैसे ईमानदार नेता को बेवजह गिरफ्तार कर लिया गया। केंद्रीय एजेंसी इनके इशारे पर काम कर रही है। राहुल गांधी को रांची की अदालत से समन जारी, 11 जून को हाजिर होने का आदेश। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। खबर है रांची की एमपी एमएलए कोर्ट ने राहुल गांधी को झटका दिया है। राहुल गांधी को अमित शाह बयान मामले में कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया है। बता दें, राहुल गांधी के ऊपर आरोप है कि उन्होंने बीजेपी के तत्कालीन अध्यक्ष के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। इस टिप्पणी को लेकर उनके ऊपर शिकायत दर्ज की गई थी। 2018 में कोर्ट ने उन्हें पहली बार समन जारी किया था। यह दूसरी बार है जब कोर्ट ने उन्हें समन जारी कर 11 जून को हाजिर होने को कहा है। इस मामले में बीजेपी कार्यकर्ता ने नवीन झा ने निचली अदालत में केस दर्ज की थी। कोर्ट ने इस मामले में अगली सुनवाई 11 जून को रखी है और अगली सुनवाई को पेश होने का आदेश दिया है। पलामू में टीएसपीसी उग्रवादियों ने पाँच ग्रामीणों को पीटा। पलामू जिले के नौडीहा बाजार प्रखंड के नक्सल प्रभावित क्षेत्र सलैया खुर्द गांव में सोमवार की रात तृतीय सम्मेलन प्रस्तुत कमेटी उग्रवादियों ने पाँच ग्रामीणों को पिटाई कर दी है। आपसी विवाद को लेकर इस घटना को अंजाम दिया गया। पुलिस मामले में कार्रवाई कर रही है। उग्रवादियों के खिलाफ अभियान तेज किया गया है। इस संबंध में मंगलवार को मामला दर्ज किया गया। पलामू में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीएसपीसी ने आपसी रंजिश मामले में ग्रामीणों को पीटा है। घटना पलामू जिले के नौडीहा बाजार थाना क्षेत्र के सलैया खुर्द गांव की है। मारपीट में पाँच लोग जख्मी हुए हैं, जिन्हें इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया था। इलाज के बाद सभी ग्रामीण अपने घर लौट चुके हैं। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने इलाके में सर्च अभियान शुरू किया है। ग्रामीणों ने बताया कि घटना सोमवार की रात करीब नौ बजे की है।
चाईबासा पुलिस ने साढ़े पाँच करोड़ का नशीला पदार्थ बरामद किया। चाईबासा से चक्रधरपुर जा रहे एक ट्रक से पुलिस ने करीब पाँच करोड़ अंठावन लाख रुपए मूल्य का डोडा जब्त किया है। पुलिस ने डोडा लदे ट्रक को भी जब्त कर लिया है। इस कारोबार से जुड़े लोगों की तलाश पुलिस कर रही है। इस संबंध में पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया कि इक्कीस मई की रात को गुप्त सूचना प्राप्त हुई थी। डोडा लदा वाहन चक्रधरपुर से चाईबासा की ओर आ रहा है। इसके बाद सदर चाईबासा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी राहुल देव बड़ाई के नेतृत्व में एक छापेमारी दल का गठन किया गया। उन्होंने बताया है कि जांच दल ने सभी वाहनों की जांच शुरू कर दी। वाहन जांच के क्रम में एक कंटेनर वाहन पुलिस दल को देखकर चेकनाका से कुछ दूर पर रुक गया और वाहन चालक एवं सहायक अंधेरा का फायदा उठाकर गाड़ी छोड़कर भाग निकले। दिल्ली सीएम अरविंद का भाजपा पर निशाना, इन्हें सत्ता का घमंड हो गया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arbind kejriwal मंगलवार को झारखंड दौरे पर पहुंचे। इस दौरान जमशेदपुर में इंडी गठबंधन की जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रपति को राम मंदिर के उद्घाटन में नहीं बुलाया क्योंकि वह आदिवासी है। उन्होंने यह भी कहा है कि आपका इतना अपमान करते हैं मोदी जी, आपको राम मंदिर में नहीं बुलाते और आपके नेता को जेल में डाल देते हैं। कभी भी अगर चुप रहोगे तो ऐसे ही दमन होता रहेगा। सीएम केजरीवाल ने जनता से अपील की है कि इस बार इन्हें अहंकार को तोड़ना होगा। वहीं संबित पात्रा के वायरल बयान पर अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि भगवान जगन्नाथपुरी कायनात के देवता माने जाते हैं। यह लोग कहते हैं जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। अरे ये राम को नहीं लाए बल्कि हमें भगवान राम और जगन्नाथ इस दुनिया में लाए हैं। कांग्रेस को देश की नहीं पाकिस्तान की है चिंता, राजनाथ सिंह। बोकारो इस्पात नगर के सेक्टर दो सी दुर्गा पूजा मैदान में मंगलवार को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की सभा हुई। धनबाद लोकसभा क्षेत्र के प्रत्याशी ढुलू महतो के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के निशाने पर कांग्रेस पार्टी व उनके नेता राहुल गांधी रहे। राजनाथ सिंह ने कहा है कि यह चुनाव केवल ढुलू महतो और भाजपा के लिए महत्वपूर्ण नहीं बल्कि देश के लिए महत्वपूर्ण चुनाव है। केंद्र में भाजपा की सरकार बनी तो भारत विश्व की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनेगा। रक्षा मंत्री ने कांग्रेस व राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा कि पाकिस्तान का मंत्री चौधरी फवाद भारत को महाशक्ति मानता है, वहीं मंत्री कांग्रेस के नेता राहुल गांधी की प्रशंसा करता है। इसलिए यह सोचने का समय है कि कांग्रेस को देश की जनता की नहीं बल्कि पाकिस्तान की प्रशंसा की जरूरत है। चार जून को नतीजे, पाँच को बाहर आ जाएंगे हेमंत सोरेन। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल झारखंड में आयोजित इंडिया गठबंधन की रैली में शामिल हुए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने कहा है, अभी तक दोषी करार नहीं हुए तो हेमंत सोरेन को जेल में क्यों डाल दिया। उन्होंने कहा, किसी भी अदालत ने हेमंत सोरेन को दोषी नहीं ठहराया है, जांच चल रही है तो वह जेल में क्यों है। यह मोदी की गुंडागर्दी है। किसी भी अदालत ने मेरे खिलाफ आदेश नहीं दिया, लेकिन मुझे जेल में डाल दिया गया। कल किसी को भी जेल में डाला जा सकता है।
उन्होंने कहा, इंडिया गठबंधन को वोट देते ही हेमंत सोरेन बाहर आ जाएंगे। उन्होंने कहा, 4 जून को इंडिया गठबंधन की सरकार बनते ही 5 जून को हेमंत सोरेन हम सब के बीच होंगे। इसी के साथ उन्होंने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा है कि वह आदिवासियों से नफरत करते हैं। उन्होंने सवाल किया, पीएम मोदी ने राष्ट्रपति से राम मंदिर का उद्घाटन क्यों नहीं करवाया। रांची में बर्ड फ्लू, मुर्गी, बतख और अंडा पर बैन। राजधानी रांची में एक बार फिर से बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है। 20 मई को भोपाल में मोराबादी के रामकृष्ण मिशन आश्रम कुक्कुट क्षेत्र के मुर्गों के जांच किए गए नमूनों में H five N one avian influenza की पुष्टि हो गई है। इसके बाद पशुपालन विभाग के संयुक्त निदेशक ने मंगलवार को इलाके में एहतियातन विशेष सतर्कता के आदेश जारी कर दिए हैं। रांची उपायुक्त ने सभी विभागों को इसकी सूचना देने के साथ ही एक रैपिड रिस्पांस टीम का गठन किया है। इसमें चिकित्सकों और विशेषज्ञों के साथ ही रामकृष्ण मिशन आश्रम के कर्मचारियों को भी शामिल किया गया है। रांची नगर निगम के नगर आयुक्त के साथ ही थाना प्रभारियों को गठित टीम को सहयोग करने के लिए कहा गया है। सुप्रीम कोर्ट में हेमंत की अंतरिम जमानत पर आज भी सुनवाई। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अंतरिम जमानत पर सुप्रीम कोर्ट में बुधवार को भी सुनवाई होगी। मंगलवार को करीब डेढ़ घंटे तक दोनों पक्ष की ओर से दलीलें दी गई। लंबी बहस के बाद जस्टिस दीपांकर दत्ता और जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा की वेकेशनल बेंच ने बुधवार को भी सुनवाई जारी रखने का निर्णय लिया है। हेमंत की ओर से पक्ष रखते हुए वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने अदालत में कहा है कि ईडी जिस जमीन को हेमंत के होने का दावा कर रही है वह कभी उनके नाम पर ही नहीं था। एक भी दस्तावेज ऐसा नहीं दिया है जिससे प्रतीत हो कि जमीन हेमंत की है। सिर्फ सुनी सुनाई बातों पर गिरफ्तार किया है, इसलिए अंतरिम जमानत मिलनी चाहिए। ईडी का खुलासा, कोड वर्ड से मिलता था मंत्री का हिस्सा। ईडी ने ग्रामीण विकास विभाग के ठेकों में घूसखोरी का बड़ा खुलासा किया है। ईडी ने कोर्ट को सौंपे दस्तावेज में बताया है कि मंत्री आलमगीर आलम को ठेकों में कमीशन खोरी का हिस्सा कोड वर्ड के माध्यम से पहुंचता था। उनके लिए कोड वर्ड एम और एच का इस्तेमाल किया जाता था। जांच एजेंसी ने कोर्ट को यह भी बताया है कि पीएस संजीव लाल के नौकर जहांगीर आलम के फ्लैट से मिली हिस्सा किताब की डायरी ने इन तथ्यों का पता चला है। साथ ही सैकड़ों पन्नों की इस डायरी के कुछ पन्नों को साक्ष्य के तौर पर कोर्ट को सौंपा गया है। झारखंड में एक हजार औषधीय पौधे चिन्हित। झारखंड राज्य जैव विविधता बोर्ड ने औषधीय पौधों के संरक्षण और संवर्धन के लिए जन जैव विविधता पंजी तैयार किया है। इसके तहत झारखंड में एक हजार से अधिक औषधीय पौधों की सूची तैयार की गई है। देश भर में पाँच हजार से अधिक वन्य प्रजातियां हैं जिनमें औषधीय गुण हैं। झारखंड जैव विविधता बोर्ड ने इसके संरक्षण और संवर्धन के लिए ग्रामीण स्तर पर छियालीस सौ नवासी समितियां बनाई गई है।
इन समितियों को इनके पहचान और औषधीय गुणों की जानकारी दी जा रही है। साथ ही ग्राम रूट लेवल ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि इनके गुणों की पहचान कर इसका उपयोग कर सके। ये समितियां पंचायत स्तर पर बनाई गई है। बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस हर साल 22 मई को मनाया जाता है। धन्यवाद।